BASICPROPORTIONALITYTHEOREM। Theorem क्या है? If a line drawn parallel to one side of a triangle to intersect the other two sides in the distinct point, then the other two sides are divided in the same ratio. This theorem is also known as Thales theorem. इसे हम thels प्रमेय भी कहते हैं। यदि किसी त्रिभुज में किसी एक भुजा के समानांतर कोई रेखा खींची जाए तो वो शेष दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है। ये हमारे पास thels theorem है बच्चों। हमारी 6.2 जो है वो टोटल thels theorem पर ही बेस्ड है, तो आपने इसको ध्यान से समझना है। आइए हम इसको सबसे पहले करके दिखाते हैं। हमें दिया हुआ क्या है यहाँ पे, यानी कि गिवन क्या है हमें। गिवन है जो ये आपका ट्रायंगल बना, मैं दोबारा बनाऊंगा ट्रायंगल, ये D E is parallel to B C. क्या गिवन है हमें? D E is parallel to B C. और हमने प्रूव क्या करना है, टू प्रूव क्या है हमारे पास, सिद्ध करना है जो यहाँ पे ट्रायंगल के जो शेष भुजाएं हैं ये सेम अनुपात में विभाजित हो रही है, यानी कि A D upon B D, A D upon B D is equal to A E upon E C. बच्चों मैं ट्रायंगल यहाँ पे देखिए दोबारा आपको एक बार बना के दिखाता हूँ, बार बार हमें स्क्रॉल नहीं करना पड़ेगा ऊपर की तरफ। ये हमारे पास यहाँ पे एक लाइन डी ही है जो इसके पैरेलल है। हम बच्चों अपने कंस्ट्रक्शन करते हैं यहाँ पे, एक हमने डी को बी ई को मिलाया और यहाँ से हमने दो परपेंडिकुलर ड्रॉ करने, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया हमने यहाँ पे डी एम और एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया हमने यहाँ से ई एन। ठीक है, अब देखिए अब हमारे पास यहाँ पे प्रूफ में क्या आएगा जो हमने सिद्ध करना है, इसे हम प्रमाण बोलते हैं हिंदी में बच्चों। अब प्रूफ क्या करना है, अब ये जो हमने प्रूफ में हम देखेंगे दो ट्रायंगल्स की बात करेंगे। सबसे पहले मैं हम देखते हैं एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है। देखिए area of triangle A D E क्या होगा, एक बटा दो गुणा आधार गुणा लंब, यानी कि one upon two into base into height. अब देखिए one upon two into base कितना है इसमें, डी एन, ठीक है, सॉरी डी ए डी, और हाइट कितनी हो जाएगी यहां हमारे पास, ये ई एन कितनी हो जाएगी, ये ई एन। इसको अगर आप ऐसे दोबारा यहाँ पे ट्रायंगल में समझना चाहो तो ऐसे देखिए, यहाँ पे ये ए है, ये डी है, ये ई है और यहाँ से हमने ये किया परपेंडिकुलर ड्रा किया था। तो हम इस प्रकार इस ट्रायंगल में से ये एरिया निकाल लेंगे। और सिमिलरली हम क्या निकालेंगे, area of triangle B E D, one upon two into B D into, अब बी डी, अब देखिए बी डी जो है बच्चों वो ट्रायंगल बी ई डी का एक पार्ट है और बी ई डी क्या है, एक ऑब्ट्यूस ट्रायंगल है, अधिक कोण त्रिभुज है और अधिक कोण त्रिभुजों में लंब हमेशा त्रिभुज के बाहर होता है। इसीलिए यहाँ पर हमारे पास जो ये ट्रायंगल है इसमें जो लंब है वो कहाँ जाएगा, ई एन, वो उससे बाहर जाएगा। ठीक है, आपने ये ध्यान रखना। मैं आपको वही ट्रायंगल एक बार दोबारा बना के बताता हूँ ताकि आपको एकदम पता लग जाए। ये इस प्रकार की शेप हमारे पास यहाँ ट्रायंगल की है बच्चों, ये ये डी है, ये ई है और ये हमारे पास बी है और यहाँ से ही हमने ये लंब ड्रॉ किया था, परपेंडिकुलर ड्रॉ किया था। अभी आपको पता है अधिक कोण त्रिभुज में परपेंडिकुलर बाहर जाएगा, तो आपको ये समझाने के लिए मैंने यहाँ साथ साथ बनाए हैं। मैं इसको यहाँ से रब कर देता हूँ। अब अब इनकी हमें ज़रूरत नहीं है, हमें पता लग गया कि हमने एरिया किस प्रकार निकाला है इसका और कैसे हमने इसको करना है, ये हमें पता लग गया है बच्चों। अब देखिए हम यहाँ पे तीसरी जो बात करेंगे वो किस ट्रायंगल की करेंगे, area of triangle D C E, D C E वो क्या होगा, half of E C into, अब दूसरा लंब यहां देखिए क्या आएगा हमारे पास, डी एम, क्या आ जाएगा ये डी एम, ए डी ई में क्या हमारे पास, डी ई सी में क्या आ जाएगा हमारे पास, ई सी इंटू डी एम, क्योंकि यहाँ पे डी एम हमारे पास लंब आ जाएगा, ये भी अधिक कोण त्रिभुज है, इसमें लंब बाहर जाएगा। अगर हम इसी ट्रायंगल में triangle area of triangle A B A D E ये दोबारा निकालेंगे तो एक हमने क्या निकालना, ए डी हाफ ऑफ, अब अगर इधर से निकालना चाहें देखिए ये ट्रायंगल ए डी ई, अब इसका एरिया हम इसके थ्रू निकालते हैं, ए ई के थ्रू, ए ई को बेस मान के, अगर ए ई बेस हो जाएगा तो हम दूसरे में क्या लेंगे, यहां पे जब हमारे पास ए ई बेस आ जाएगा तो हम दूसरे में यहां लेंगे ये वाला लंब डी एम।
ठीक है, अब देखिए हमने यहाँ चार ट्रायंगल्स लिए हैं, दो ऊपर वाली ट्रायंगल्स जो ए डी ई है उसको हमने दोनों को अलग-अलग बेस के अकॉर्डिंग उसके एरियाज निकाले हैं। अब बच्चों आपने क्या ध्यान रखना, आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा है कि ये दो समानांतर त्रिभुजों के, दो समानांतर रेखाओं के बीच में बने त्रिभुजों के क्षेत्रफल समान होते हैं। अगर टू पैरेलल लाइंस हैं, यहाँ समझाते हैं देखो हम आपको, अगर टू पैरेलल लाइंस हैं इनके बीच में कोई से भी जो ट्रायंगल बनेंगे, देखिए सेम बेस है ये और दो पैरेलल लाइंस हैं, और इसी तरह से अगर ये वाला एक ट्रायंगल बना लिया जाए तो ये दोनों के ट्रायंगल्स के एरिया सेम होंगे। किस किस के, देखिए ए बी सी डी, तो ए बी सी का एरिया किस ट्रायंगल के इक्वल होगा, ए बी डी के। क्यों? क्योंकि सेम बेस है और लाइंस पैरेलल हैं। तो क्या ध्यान रखना है आपने, between two parallel lines the area of two triangles on same base are equal. ठीक है ना, तो यहाँ पे भी यही है हमारे पास। ये बेस क्या है हमारे पास, B E, sorry D E, और ट्रायंगल्स कौन सी बन गई, बी डी ई और डी ई सी। ये दो ट्रायंगल्स बन गई, इनके दोनों के एरियाज बराबर आएँगे। यहाँ पे हम लिख लेते हैं area of triangle B E D equal to area of triangle D C E, इन दोनों के एरियाज बराबर होंगे because on same base between two parallel lines, two parallel lines, एक ही आधार पे बने हुए दो, जो एक ही आधार पे बने दो समानांतर भुजाओं के बीच के जो त्रिभुज होते हैं उनके एरियाज बराबर होते हैं। तो हम यहाँ क्या करेंगे, देखिए area of triangle A D E upon area of triangle B E D. अब इसका एरिया क्या निकाला था हमने, one upon two into A D into E N था शायद, है ना, ई एन, हाँ। और उसका क्या होगा, एक बटा दो इंटू, इसका क्या आ जाएगा, एक बटा दो into B E into E N. ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन बन गई। और नेक्स्ट में क्या होगा, area of triangle A D E upon area of triangle, जो दूसरी तरफ से हमने ट्रायंगल ई सी, ठीक है, डी ई सी, यहाँ पे क्या आ जाएगा, वन अपॉन टू इंटू दूसरी साइड से जो हमने एरिया निकाला था, देखिए ये वाला इस साइड से निकालेंगे ए ई इंटू डी एम, ठीक है ना, ए ई into D M, और नीचे वाले में क्या आ जाएगा, one upon two into C E into D M. देखिए डी एम से डी एम कट गया, हाफ से हाफ कट गया, हाफ से हाफ कट गया, ई एन से ई एन कट गया, ये हमारी सेकंड इक्वेशन आ गई। अब देखिए इन दोनों, ये दोनों ट्रायंगल तो सेम है, दोनों के एरिया सेम होंगे, और इन दोनों ट्रायंगल्स के हमने ऊपर आपको एरियाज सेम बताए हैं बिकॉज ये एक ही आधार पे बने हुए दो समानांतर त्रिभुजों के बीच के ट्रायंगल्स हैं। तो from equation one and two, equation one and two, तो क्या आ जाएगा हमारे पास, A D upon B E is equal to A E upon C E, या ई सी ए की बात है तो, तो यही हमने यहाँ पे प्रूव करना था। यहाँ पे आ गया हैंस प्रूव्ड, इति सिद्धम। यही हमने यहाँ पे प्रूव करना था कि ये जो सेम प्रोपोर्शन में इसको डिवाइड करेंगे। तो आपने फिर ध्यान करना कि दो भी, कोई भी एक ट्रायंगल है, अगर उसमें दो लाइनें पैरेलल हैं तो जो बाकी की दो लाइनें होंगी वो सेम रेशो में उसको डिवाइड करती हैं। यही यहाँ पे thels प्रमेय है। 6.2 बच्चों हमारी सारी इसी पर बेस्ड होगी।